तो ये दोगली राजनीति है, इस तरह की राजनीति हमें बिल्कुल पसंद नहीं है। जनता इस बार दिखाएगी कि कहते हैं कि हम लोग क्या कर सकते हैं। विंध्य में मंत्री बनने लायक थे, उनको नहीं बनाया गया। जहाँ तक है शुक्ला जी ने बहुत मेहनत किया था और आठों के आठों विधायक दिया था। तो हम ये चाहते हैं कि हो सकता है ये लोग राजनीति लगाए हों कि कहते हैं कि शुक्ला जी का क्रेज डाउन हो और शुक्ला जी यहाँ से ना रहे विधायक या जो भी राजनीति हो इन लोगों की। शिवराज मामा यही चाहते हैं, क्या कहते हैं कि जो हमारे मंत्री हैं वो नाम के मंत्री हो जाएं, बस काम से मतलब नहीं है। क्योंकि लगता है हो सकता है इस बंटवारे के चक्कर में कहीं शिवराज मामा जो अपने खुद मुख्यमंत्री पद से कहीं तो फिर से चुनाव किया जाए, जो भी सरकार जनता द्वारा चुनी जाएगी, चाहे बीजेपी की हो या कांग्रेस की हो। हाँ, हम ये बोलना चाहते हैं कि जो ये मंत्रिमंडल का गठन हुआ है वो अपने विंध्य के लिए बहुत ही गलत हुआ है और मामा ने ये गलत किया है जो अपने विंध्य के लोगों में से एक भी नहीं चुना है। और हम ये चाहेंगे कि मामा इस फैसले को बदलें और अपने विंध्य में से किसी एक को मंत्री बनाएं ज़रूर।
जैसे अपने विंध्य प्रदेश में और मध्य प्रदेश में दोनों जगह एंटी बीजेपी लहर थी, फिर भी अपने विंध्य प्रदेश से 24 विधायक गए और अपने रीवा से 8 की 8 सीटें गई, फिर भी यहाँ का कोई वर्चस्व नहीं है किसी विधायक का, न मंत्री में पद में दिया गया कुछ, न मंत्रिमंडल में जगह दी गई।
जी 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 जी। ये सब क्या कहते हैं मामा की चाल है और मामा ये सब ऐसी राजनीति, दोगली राजनीति कर रहे हैं जो मामा की ये चाल है। और हम लोग ये चाहते हैं कि मामा अपने इस राजनीति को रीवा के विंध्य की जनता को अगले बार विंध्य की जनता दिखाएगी कि ये मामा क्या दोगली राजनीति कर रहे हैं। इसलिए हम ये चाहते हैं कि हमेशा अगर विंध्य आठों सीट लाई है तो कि किसी न किसी को मंत्री पद दिया जाए और उनका वर्चस्व बना रहे। किसी ये ज़रूरी नहीं है व्यक्ति विशेष, किसी जो उच्च श्रेणी में नागरिक हो, जो भी विधायक हो, जो पुराना हो, उसको किया जाए।
आप किस विधायक को देखना चाहते हैं मंत्री पद पर?
हमारा किसी व्यक्ति विशेष से मतलब नहीं है, जो श्रेष्ठ हो, जो बनने लायक हो, उसको मंत्री पद दिया जाए। बिल्कुल यही मैं चाहता हूँ।
जैसे अपने मध्य प्रदेश में जो 24 सीटें खाली है, ठीक, जिसमें से 2 की आपातकालीन मृत्यु हो गई और 22 ये दल बदल के कारण, ठीक, और उसमें 41% बीजेपी के जो मंत्रिमंडल है उसमें 41% बीजेपी वाले, कांग्रेस वाले भूतपूर्व, तो उस पर आप क्या बोलना चाहते हैं?
जी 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 जी।
उसमें क्या कहते हैं, फिर से चुनाव होना चाहिए।
इतने विधायक थे फिर भी आप जो विधायक नहीं है उनको आप मंत्री पद की शपथ दिलाए।
वो तो सब jyotiraditya scindia और शिवराज ने मिल के ऐसा रचना रचा है। और जो अपने विंध्य में बनने लायक मंत्री थे, विंध्य में मंत्री बनने लायक थे, उनको नहीं बनाया गया। हम लोग सब लोग मिल के ये चाह रहे हैं कि सब इसमें फेरबदल किया जाए और या तो फिर से चुनाव किया जाए। जो भी सरकार जनता द्वारा चुनी जाएगी, चाहे बीजेपी की हो या कांग्रेस की हो, वो सरकार मान्य होगी, उसमें मंत्री का गठन फिर से किया जाए, ऐसा हमारा मानना है। और नहीं तो ये दोगली राजनीति है, इस तरह की राजनीति हमें बिल्कुल पसंद नहीं है। जनता इस बार दिखाएगी कि कहते हैं कि हम लोग क्या कर सकते हैं।
कहीं ऐसा तो नहीं कि जैसे राजेंद्र शुक्ल जी का वर्चस्व रीवा में बढ़ रहा हो, और रीवा का वर्चस्व तो उन्हीं के कारण था और विंध्य प्रदेश का भी, तो कहीं उनका कदर डाउन करने के लिए ऐसा किया गया हो।
जी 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 जी, हो सकता है, ये भी हो सकता है, लेकिन जो विंध्य में किसी भी मंत्री नहीं बनाया गया, जितने भी नेता हैं। और जहाँ तक है, शुक्ला जी ने बहुत मेहनत किया था और आठों के आठों विधायक दिया था। तो हम ये चाहते हैं कि हो सकता है ये लोग राजनीति लगाए हों कि कहते हैं कि शुक्ला जी का क्रेज डाउन हो और शुक्ला जी यहाँ से ना रहे विधायक, या जो भी राजनीति हो इन लोगों की, इसलिए।
लोगों की राय यह है कि शिवराज सिंह ने सिद्ध कर दिया कि मध्य प्रदेश जो अपने रीवा में और विंध्य प्रदेश में जो विधायक चुनकर आए हैं वो सिर्फ मोदी जी के नाम पर जीते हैं,
जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। सब लोग अपने मेहनत और लगन से जीते हुए हैं, काम की वजह से जीते हैं। ऐसा नहीं है कि मोदी जी की लहर की वजह से जीते हैं।
कि उनको मंत्री पद में जगह नहीं दी गई।
नहीं नहीं, ये सब तो राजनीति है और जानबूझ के जगह नहीं दी गई, जबकि हमारे विंध्य में कई मंत्री बनने लायक थे और उनको मंत्री बनने का हक भी था।
जी
लेकिन जैसे हमारे गिरीश गौतम हैं, राजेंद्र शुक्ला जी हैं और नागेंद्र सिंह जी हैं, कई लोग हैं, ये बहुत पुराने हो चुके हैं, लेकिन इन्हें किसी को मंत्री नहीं बनाया गया। जो नए उम्र के लोग थे उनको मंत्री बना दिया गया।
जी जी।
ये सब राजनीति है।
अब तो अपने मध्य प्रदेश में मंत्रिमंडल का गठन हो चुका है, अब बचा है विधानसभा अध्यक्ष का, तो उसमें क्या आपको लगता है कि रीवा से बनना चाहिए विधानसभा अध्यक्ष के पद पर?
जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल बनना चाहिए।
किनको आप देखना चाहते हैं?
अब हम तो अकेला नहीं चाहते हैं, लेकिन क्या कहते हैं, जनता जो चाहेगी इस बार निर्णय होगा। इस बार क्या कहते हैं, जो अच्छा कैंडिडेट होगा, जितना अच्छा जिसको दिल से जनता चाहेगी वही इस बार होगा। और इस बार बीजेपी जहाँ तक है तो नहीं आएगी, हो सकता है, मेरा मानना है।
और अभी तो वो 100 दिन से ज़्यादा लग चुके हैं मंत्री बनने के लिए, लेकिन उसमें भी अभी खींचतान मची हुई है विभाग बंटवारा में।
जी जी,
क्या ये 10 विधायक कितने चाहिए बड़े पद के लिए, वो बोलते हैं हमारे विभाग बड़े पद चाहिए। इसी में खींचतान में अभी कितना समय लग सकता है?
अभी मुझे लग रहा है, मेरा अनुमान है कि करीब एक आध महीने और लगेगा इनको बंटवारा करने में, क्योंकि लगता है हो सकता है इस बंटवारे के चक्कर में कहीं शिवराज मामा जो अपने खुद मुख्यमंत्री पद से कहीं अपना पद त्यागने की कोशिश न हो जाए, सब लोग उसके चक्कर में उनको ही इस्तीफा न देना पड़े। मुझे तो ऐसा ही अनुमान लग रहा है।
क्योंकि जब बड़े पद की बात आती है तो इसका तो मतलब यही निकलता है कि आप जनता की सेवा नहीं करना चाहते हैं, आप सिर्फ बड़े पद के लिए आए हैं, मंत्री बनना चाहते हैं।
जी बस बस बस, यहाँ के लोग यही चाहते हैं और शिवराज मामा यही चाहते हैं, क्या कहते हैं कि जो हमारे मंत्री हैं वो नाम के मंत्री हो जाएं, बस काम से मतलब नहीं है। हमारे यहाँ जो विंध्य में काम हो रहा है उसको देख के उन्होंने मंत्री नहीं बनाया है, बस मंत्री अपनी इच्छा से, जिसको उनकी इच्छा थी अपनी इच्छा से बना दिया है, बस हो गया।
क्योंकि जनता की सेवा करने के लिए चुने जाते हैं विधायक, और वो अपने पद के लिए और बड़े पद के लिए छोटे पद की बात नहीं करते हैं। उनको कोई एक वो मिलना चाहिए बैकग्राउंड, क्या हम अपने क्षेत्र का विकास कर सकें।
लेकिन बिल्कुल बिल्कुल
यहाँ बड़े पद की बात क्यों आ रही है?
बिल्कुल, जब तक अब लोग अब चाह रहे हैं कि हमें बड़ा बड़ा पद मिले, बड़ा पद मिले, लेकिन यहाँ पे हमारे यहाँ जो विंध्य में हैं बहुत खुश हैं और उन्हें मंत्री नहीं बनाया गया तो भी खुश हैं। वो ये जानते हैं कि हमें विकास करना है, विधायक बन के भी विकास कर लेंगे और हमें मंत्री से कोई मतलब नहीं है। हमारे विंध्य के पूरे विधायक खुश हैं, कोई भी नाखुश नहीं है।
जैसे अभी वर्तमान में अपने जो डॉक्टर गोविंद सिंह हैं, उन्होंने बयान दिया कि सिंधिया समर्थकों को राजस्व विभाग में जगह ना मिले क्योंकि वो जगह लूटने लगते हैं और ये करने लगते हैं।
जी जी,
इस तरह के बयान है, ये क्या सही है आपके हिसाब से?
हमारे हिसाब से तो लग रहा है कि ये सही है, बिल्कुल सही है ये। और हमें लग रहा है, क्या कहते हैं कि उनके जितने समर्थक थे उन्हें मंत्री बनाया गया और सब लोग तो ऐसे ही रह गए हैं, सब लोग देखते रह गए कि हमारा नंबर कब आएगा।
चलिए, धन्यवाद।
जी।